दोस्तों जैसा कि हम लोग पेपर टू में sst के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे, तो जो लोग भी इससे पहले की वीडियो नहीं देखे आप लोग जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। और दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ctet से रिलेटेड कोई भी ऑथेंटिक अपडेट, कोई भी क्लास आपसे छूटने न पाए। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। ऊन पेड़ों की छाल, कपास, पटुआ तथा सन को तैयार करने के काम में विधवाओं, सक्षम अक्षम महिलाओं, भिक्षुणियों, वृद्धों, वैश्याओं, राजा की अवकाश प्राप्त दासियों, सेविकाओं और अवकाश प्राप्त देवदासियों को लगाया जा सकता है। ये कताई बुनाई कारखानों पर दिए गए निर्देश निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में वर्णित हैं? ऑप्शन ए में दिया गया है मुद्रा राक्षस, बी है राजतरंगिणी, सी है अर्थशास्त्र, डी है बृहत कथा मंजरी। तो बु-, कताई बुनाई कारखानों पर दिए गए निर्देश निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में वर्णित है? तो दोस्तों ये जो है अर्थशास्त्र ग्रंथ में वर्णित है। ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके जो लेखक हैं दोस्तों अर्थशास्त्र ग्रंथ के कौन है? ये चाणक्य हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर क्वेश्चन, अ, थोड़ा चेंज करके पूछेगा तो आप लोग कर लेंगे। मुद्रा राक्षस के जो लेखक, अ, लेखक हैं वो हैं वि-, विशाखा दत्त, और राजतरंगिणी की बात करें तो इसके जो लेखक हैं कल्हण हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। ऊंची भीतरी छत में प्र-, प्रतिच्छेदी मेहर, मेहराबों वाली वास्तुकला की यह शैली किसके बीच समान है? ऑप्शन ए में दिया गया है वृंदावन का गोविंद देव मंदिर और फतेहपुर सिकरी के महलों, बी है बांग्ला गुंबद मंदिरों और जोधाबाई के महल, सी है विजयनगर और शाह, शाहजहानाबाद के महलों, डी है कुतुब मीनार और राज राजेश्वर मंदिर। ऊंची भीतरी छत में प्रतिच्छेदी मेहराबों वाली वास्तुकला की यह शैली किसके बीच समान है ये बताना है। तो दोस्तों ये जो है वृंदावन का गोविंद देव मंदिर और फतेहपुर सिकरी के महलों के बीच समान है। तो ऑप्शन ए जो है इसका यही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों देखिए वृंदावन का गोविंद देव मंदिर का निर्माण जो है 1590 में, कब? 1590 में आमेर के राजा मानसिंह ने करवाया, ठीक है। और फतेहपुर सिकरी की स्थापना अकबर ने की थी। यह उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। 1905 के बंगाल विभाजन के बाद के स्वदेशी आंदोलन को भारत के किस क्षेत्र में वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना गया? ऑप्शन ए में दिया गया है बंगाल, बी है आंध्र, सी है असम, डी है पंजाब। तो दोस्तों देखिए 1905 के बंगाल विभाजन के बाद के स्वदेशी आंदोलन को भारत के आंध्र क्षेत्र में वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना गया। तो ऑप्शन ये आपका ऑप्शन सी है, ये भी है, ठीक है। तो आंध्र जो है करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी वाला जो है करेक्ट हो जाएगा। ये दोस्तों, अ, गांधीवादी आंदोलन के बाद सबसे सफल आंदोलन था। इसका उद्देश्य ब्रिटिश साम्राज्य का समाप्त करना था और भारतीयों की आर्थिक स्थिति में सुधार करना था। यह आंदोलन जो है 1911 में समाप्त हो गया था। कब? 1911 में। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
निम्नलिखित में से ज्योतिराव फूले पर कौन से कथन सही हैं? ए दिया गया फूले ने ईसाई मिशनरी स्कूलों में पढ़ाई की थी। बी है उन्होंने ब्राह्मणों के श्रेष्ठ होने के दांव पर खुलकर हमला किया था। सी है उन्होंने कहा कि आर्य विदेशी थे। डी है वह अपने समय के उपनिवेशवाद विरोधी राष्ट्रवाद के आलोचक थे। ई है उन्होंने अपनी किताब गुलामगिरी दक्षिण अफ्रीका के रंगभेद विरोधी संघर्ष को समर्पित किया। सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बताना है। ए है फूले ने ईसाई मिशनरी स्कूलों में पढ़ाई की थी, ये करेक्ट है। बी है उन्होंने ब्राह्मण के श्रेष्ठ होने के दांवों पर खुलकर हमला किया था, ये भी करेक्ट है। उन्होंने कहा कि आर्य विदेशी थे, ये भी करेक्ट है। वह अपने समय के उपनिवेशवाद विरोधी राष्ट्रवाद के आलोचक थे, ये भी करेक्ट है। ई है उन्होंने अपनी किताब गुलामगिरी दक्षिण अफ्रीका के रंगभेद विरोधी संघर्ष को समर्पित किया, ये नहीं है। तो ए बी सी और डी किस ऑप्शन में आप देख पा रहे होंगे, ऑप्शन ए में दिया गया है ए बी और सी और डी, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक रोल प्ले नाटक में सौर मंडल के ग्रहों को सही आकार में दर्शाने के लिए एक शिक्षक दो समान कद और वजन के छात्रों को चुनता है। निम्नलिखित में से कौन से दो ग्रहों का अभिनय वे कर सकते हैं? ऑप्शन ए में दिया गया है बुध और शुक्र, बी है शनि पृथ्वी, सी है पृथ्वी चंद्रमा और डी है पृथ्वी शुक्र। तो इसमें से कौन से दो ग्रहों का अभिनय वे कर सकते हैं? तो दोस्तों पृथ्वी और शुक्र का कर सकते हैं। ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगर आप जीरो डिग्री अक्षांश पर हैं तो आप किस पर खड़े हैं? यहाँ पे पूछा गया है कि अगर आप जो है जीरो डिग्री अक्षांश पर हैं तो आप किस पर खड़े हैं। ऑप्शन ए में दिया गया है विषुवत वृत्त, बी है उत्तरीय ध्रुव, सी है मकर रेखा, डी है दक्षिण ध्रुव वृत्त। दोस्तों जैसा कि आप बीच वाला अगर आप देखें यहाँ पे तो जीरो डिग्री की यहाँ पे बात की गई है, तो जीरो डिग्री अक्षांश पर हैं तो आप जो है विषुवत वृत्त पर खड़े होंगे, ये आपकी विषुवत रेखा है, ठीक है, ठीक है, तो आप विषुवत वृत्त पर खड़े होंगे तो ऑप्शन ए जो है इसका ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्राकृतिक पर्यावरण के चार क्षेत्र हैं, इनमें से दो वायुमंडल और जैवमंडल हैं, बाकी दोनों हैं। ऑप्शन ए में दिया गया, दिया गया है जलमंडल और मध्यमंडल, बी है जलमंडल और स्थलमंडल, सी है स्थलमंडल और मध्यमंडल, डी है स्थलमंडल और समताप मंडल। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण के चार जो है क्षेत्र हैं, एक वायुमंडल, जलमंडल, जलमंडल और स्थलमंडल। तो इसमें जलमंडल, वायुमंडल और जलमंडल दिया हुआ है, अब कौन सा बच रहा है यही आपको आंसर करना है, जलमंडल और स्थलमंडल। तो ऑप्शन बी में आप देख पा रहे होंगे जलमंडल और स्थलमंडल, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन उष्णकटिबंधीय वर्षा वन के बारे में सही है। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन आपके जो है इंपॉर्टेंट हैं, पूछे भी गए हैं, तो आप लोग इन सारे क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। और दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो को जितना आप शेयर कर सकते हैं अपने किसी भी एफ बी ग्रुप या फिर टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, जहाँ जहाँ आप कर सकते हैं आप लोग ज़रूर करिएगा। इसी तरह जो है आप मेरा सपोर्ट कर सकते हैं। ए दिया गया है इन्हें सदाबहार वन कहा जाता है। बी है इन वनों में वृक्ष अलग अलग समय में अपनी पत्तियां गिराते हैं।
सी है इन वनों में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण वृक्ष साल, सागौन और शीशम है। डी है इन वनों को मानसून वन भी कहते हैं। सही विकल्प का चयन कीजिए, आपको जो है सही विकल्प का चयन करना है, इसमें से कौन सा सही है। तो इन्हें सदाबहार वन कहा जाता है, ये करेक्ट है। जैसा कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन के बारे में सही पूछा गया है। इन वनों में वृक्ष अलग अलग समय में अपनी पत्तियां गिराते हैं, ये भी सही है। इन वनों में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण वृक्ष साल, सागौन और शीशम है, नहीं, शीशम है नहीं। इन वनों को मानसून वन भी कहते नहीं। ए और बी जो है करेक्ट है, तो ऑप्शन ए में ही आप देख पा रहे होंगे, ए और बी करेक्ट हो जाए। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, अमेजन बेसिन के बारे में निम्न में से कौन सा सही है। ए दिया गया है नील नदी इस प्रदेश से होकर बहती है। बी है यहाँ का मौसम दिन एवं रात दोनों में ही समान रूप से गर्म एवं आर्द्र होते हैं। और सी दिया गया है रात के समय तापमान थोड़ा कम हो जाता है लेकिन आर्द्रता उच्च बनी रहती है। सही विकल्प का चयन करें। तो ए में दिया गया है ए और बी, बी है ए और सी, सी है बी और डी। बी डी का तो यहाँ पे दिया ही नहीं गया है दोस्तों, तो ये बी और सी होगा यहाँ पे। और डी वाले ऑप्शन में है सी और डी, डी है ही नहीं, ये आपका ए हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है, सी और बी यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है नील नदी इस प्रदेश से होकर बहती है, ये आपका करेक्ट नहीं है। यहाँ का मौसम दिन एवं रात दोनों में ही समान रूप से गर्म एवं आर्द्र होता है, ये करेक्ट है। सी है रात के समय तापमान थोड़ा कम हो जाता है लेकिन आर्द्रता उच्च बनी रहती है, ये करेक्ट है। तो बी और सी जो है करेक्ट है जबकि ए नहीं है। तो बी और सी किस ऑप्शन में आप देख पा रहे होंगे, ऑप्शन सी इसको ले लेते हैं। दोस्तों देखिए डी का नहीं दिया गया है तो हम इसको सी मान लेते हैं, यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक हुआ हो या फिर क्वेश्चन ही मिस्टेक हो, तो बी और सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, सी वाला ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, रिक्त स्थान को सही विकल्प से भरें। प्रेयरी है, ए दिया गया है चीतों का घर, बी है मवेशी पालने के लिए उपयुक्त जगह, सी है दिन के समय बहुत गर्म और रात के समय बहुत ठंडा, डी है ठंडे रेगिस्तान। तो दोस्तों देखिए प्रेयरी जो है ये मवेशी पालने के लिए एक उपयुक्त जगह है, तो बी वाला ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। प्रेयरी एक घास का मैदान है जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में पाया जाता है और ये जो है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में विस्तृत शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान को जो है प्रेयरी के नाम से जाना जाता है। ये विशाल घास का मैदान अन्य भंडार है। प्रेयरी क्षेत्र जो है गेहूं उत्पादन के लिए भी दुनिया भर में जाना जाता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। तो ये थे दोस्तों आज के 10 क्वेश्चन, आप सभी को कैसे लगे और इन 10 क्वेश्चन में आप कितना कर पाए अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और दोस्तों अगर देखिए आप लोग कहेंगे तो मैं क्वेश्चन जो है और बढ़ा दूंगी, लेकिन दोस्तों आपका सपोर्ट चाहिए इसमें, क्योंकि मैं जो है क्वेश्चन को बनाना, उसको कलेक्ट करना, सभी क्वेश्चन को कलेक्ट करना, कौन-कौन से क्वेश्चन जो है किस टॉपिक से बार-बार पूछे जा रहे हैं, उन क्वेश्चन को लाना, तो इस तरह से दोस्तों मुझे भी उस पर अलग से हर सब्जेक्ट के लिए वर्क करना पड़ता है। इसको लेकर के काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे कि मैम sst का क्लास करवा दीजिए। तो दोस्तों बिल्कुल मैं करवाऊँगी, लेकिन इसमें आपका भी थोड़ा सपोर्ट चाहिए। आप लोग जितना हो सके इसे शेयर करिएगा और नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Bye bye, take care, thank you. खुश रहिए, पढ़ते रहिए।